ପଢ଼ଉଛି ମୁଁ ଏବେ।
जिंदगी में टेंशन ही टेंशन है, फिर भी इन लबों पर मुस्कान है। जब जीना हर हाल में है तो मुस्कुराकर जीने में क्या नुकसान है। नमस्कार, मैं दिनेश गुप्ता आप सभी का इस Vanik चैनल पे स्वागत करता हूं। और जैसा कि आज आप लोगों का जो टॉपिक है वो टॉपिक हमारा क्या है, mixture and alligation based question, ठीक है। और इसमें बहुत सारे प्रीवियस सवाल को लेकर आए हैं आज सभी के लिए। तो देखते हैं कि आज का हमारा टॉपिक क्या है और किस टाइप के हमारे क्वेश्चंस होते हैं। और जैसा कि हमारा आज का लाइन था, तो कभी भी किसी भी आप जिंदगी में कोई भी काम कर रहे हैं या किसी भी चीज़ों का प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आप किसी भी चीज़ों का टेंशन ना लें, हमेशा मुस्कुरा के कोई भी काम करें और अपने चेहरे पे स्माइल रखें। उससे क्या होता है ना, हमारे पास किसी भी वर्क का प्रेशर नहीं हो पाता। इसीलिए कहते भी हैं कि मुस्कुराता हुआ चेहरा आपकी शान बढ़ाता है और मुस्कुराकर किया हुआ काम आपकी पहचान बढ़ाता है। इसलिए हमेशा हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए, कभी भी जिंदगी में टेंशन लेने का जरूरत नहीं है और अंदर से स्ट्रांग बने। और उसके बाद ही किसी भी चीज़ों को पढ़ने के लिए, किसी भी चीज़ों का प्रिपरेशन के लिए हंड्रेड परसेंट एफर्ट के साथ हम उसको कंटिन्यू वे में करेंगे। तो चलिए आज की टॉपिक स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आज का हमारा क्वेश्चन किस टाइप का है। बहुत सारे ऑसम क्वेश्चन है, प्रीवियस क्वेश्चन जो कि नाइनटीन, ट्वेंटी, ट्वेंटी वन में सारे एसएससी में पूछे गए, एमटीएस में, सीपीओ में या फिर सीजीएल के एग्जाम में। तो देखते हैं आज का हमारा जो फर्स्ट क्वेश्चन है। बहुत सारे बेसिक क्वेश्चंस हैं जो बहुत सारे डिफरेंट एग्जाम में पूछे जाते हैं। पहला मैंने क्वेश्चन लिया है, बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है और इस टाइप के क्वेश्चन हमेशा हर एक एग्जाम में, चाहे वो एसएससी का हो, बैंक का हो, रेलवे का हो या किसी भी स्टेट लेवल का एग्जाम हो, स्टेट गवर्नमेंट का, सभी में पूछे जाते हैं। तो देखते हैं कि हमारा क्वेश्चन क्या कहता है और इसे किस तरीके से हम इसे सॉल्व करते हैं। जैसा कि दिया हुआ है, क्वेश्चन कहता है the ratio of milk and water in a mixture is four is to three. चार और तीन का रेशियो दिया हुआ है। कह रहा है if four litres of water is added to it then the ratio becomes one is to one. कह रहा है अगर हम इसमें क्या करें, चार लीटर पानी मिला दे तो हमारा रेशियो जो है वन इज टू वन का हो जाता है। तो हमसे पूछ रहा है what was the quantity of milk in the initial ratio, initial ratio या फिर इनिशियल मिक्सचर कह सकते हैं। तो देख रहे हैं हमारे पास जैसा कि दिया हुआ है, स्टार्टिंग में मिल्क और वाटर का जो रेशियो है वो क्या है, फोर इज टू थ्री का है। अब ये कहता है कि ये जो रेशियो है वो बन जाता है क्या, वन इज टू वन का बन जाता है। लेकिन कब बन जाता है वन इज टू वन का, जब इसमें हम क्या कर लेते हैं, फोर लीटर वाटर को ऐड कर लेते हैं। आप एक चीजें देखो, अगर हमें हम इसमें चार लीटर वाटर ऐड करते हैं, वन इज टू वन का होने का मतलब क्या है, ये दोनों आपस में इक्वल हो गया। तो आप सिर्फ एक चीज देखो कि हम तीन में कितना प्लस करते, अगर हम तीन में एक प्लस कर देते तब ये क्या हो जाता, फोर और फोर का रेशियो हो जाता, फोर और फोर का मतलब वन इज टू वन का हो जाता। तो तीन में हम एक ही तो प्लस कर रहे हैं, तो वाटर हम कितना ऐड कर रहे हैं, तो हम कह सकते हैं कि फोर लीटर ऐड कर रहे हैं, तो रेशियो वन का वैल्यू ही क्या हो गया है, फोर। तो हमसे पूछा है कि इनिशियल रेशियो में मिल्क कितना था, ये इनिशियल मिक्सचर में, तो हम देख रहे हैं फोर है, तो हम कह सकते हैं रेशियो फोर का वैल्यू क्या हो जाएगा, सिक्सटीन लीटर, और सिक्सटीन लीटर ही हमारा क्या होगा, आंसर होगा। या फिर ऐसे क्वेश्चन को हम इस तरीके से भी सॉल्व कर सकते हैं, आप ये भी समझ लो। क्या होता क्या है ना, जब भी इस टाइप के क्वेश्चन हो और हमारे पास दो टाइप का मिक्सचर है, वो मिल्क वाटर का हो सकता है, मिल्क शुगर का हो सकता है, बहुत सारे टाइप, डिफरेंट टाइप से मिक्सचर आपको बता सकते हैं। तो हम यहाँ पे देख रहे हैं कि अगर हमारे पास मिल्क और वाटर का जो मिक्सचर है वो फोर इस टू थ्री है। जब अगर ये समझ में ना आए, कई बार होता है कि आप डायरेक्ट जैसे मैंने इसमें ऐड कर दिया नहीं हो पाता, तो क्या करते, तो इसका कॉन्सेप्ट क्या है ना कि अगर इसमें हम क्या करें, वाटर ऐड कर रहे हैं, आप किसी भी मिक्सचर में किसी एक क्वांटिटी को आप क्या करो, इंक्रीज करो या डिक्रीज करो, घटाओ या बढ़ाओ, दूसरे पे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। तो हम इसमें क्या कह रहे हैं कि वाटर ऐड कर रहे हैं। अगर हम वाटर ऐड कर रहे हैं तो क्या होना चाहिए कि मिल्क पे कोई इफेक्ट नहीं होना चाहिए। दैट मीन्स हम कह सकते हैं कि मिल्क सेम रहता। अगर मिल्क पहले चार है तो मिल्क बाद में भी कितना रहता, चार। तो अगर यहाँ पे वन है तो हम क्या कर लेंगे, इसमें फोर से मल्टीप्लाई कर लेंगे, तो हमारे पास रेशियो जो है वो क्या आ गया, फोर इस टू फोर का। अब आप देखिए मिल्क बढ़ रहा है, ये वाटर बढ़ रहा है, बट मिल्क क्या है, सेम है। तो हम ये देख रहे हैं कि वाटर बढ़ कितना रहा है, वन। तो हम यही कह सकते हैं वन का वैल्यू कितना हो गया, फोर लीटर। तो इनिशियल मिल्क पूछा है तो हम क्या करेंगे, फोर का वैल्यू सिक्सटीन लीटर। अगर ऐसा करता क्वेश्चन में कि मिल्क को बढ़ाता तो हम क्या करते, वाटर का क्वांटिटी क्या करते, सेम करते। किसी एक को क्या करेगा, चेंज करेगा तो दूसरा क्या होगा, सेम होगा। यही इसका कॉन्सेप्ट है, ठीक है। फिर हम देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, सेकंड क्वेश्चन कहता है in a mixture of sixty litre, साठ लीटर का एक मिक्सचर है, the ratio of milk and water is two is to one. इस बार दिया हुआ है मिल्क और वाटर का जो रेशियो है वो क्या है, दो और एक का है। कह रहा है if x litre of water is added in the mixture the milk and water becomes one is to two. कह रहा है अगर हम इसमें क्या करें, एक्स लीटर वाटर ऐड कर दे तो हमारा जो मिल्क और वाटर का रेशियो होगा वो क्या बन जाएगा, वन इज टू टू बन जाएगा। अब हम ये देख रहे हैं कि स्टार्टिंग में मिल्क और वाटर का हमारे पास रेशियो क्या दिया हुआ है, टू इज टू वन। बट इसमें कहता है अगर हम एक्स लीटर वाटर मिला दें तब हमारे पास रेशियो क्या बन जाएगा, वन इज टू टू का। आप सिर्फ इतना कर सकते हो कि हमारे पास स्टार्टिंग में जो दिया हुआ है ये कितना दिया हुआ है, सिक्सटी, तो हम कह सकते हैं इसी थ्री का वैल्यू कितना है, सिक्सटी है, तो वन का वैल्यू कितना आता, ट्वेंटी। मतलब हमारे पास स्टार्टिंग में वाटर ट्वेंटी था और मिल्क कितना होगा, फोर्टी। अब एक चीजें देख रहे हैं क्वेश्चन में कि हमसे ये कह रहा है कि इसमें हम क्या करते हैं, एक्स लीटर वाटर ऐड कर रहे हैं। अगर एक्स लीटर वाटर ऐड कर रहे हैं तो हम कह सकते हैं कि मिल्क तो हमारा सेम होगा। मिल्क क्या होगा, मिल्क अगर फोर्टी है तो मिल्क बाद में भी कितना रहेगा, फोर्टी ही रहेगा। तो आप कह सकते हैं रेशियो वन का वैल्यू फोर्टी है तो रेशियो टू का वैल्यू कितना आएगा, एटी।
अगर इसका मतलब मिल्क बाद में 40 है लेकिन वाटर कितना हो गया 80, तो आप एक चीज देखें, वाटर पहले 20 था, अब वाटर कितना हो गया 80, तो कितना ऐड किया गया है 60। इसका मतलब यही x का वैल्यू जो है वो क्या होगा, 60 लीटर आएगा और 60 लीटर ही हमारा इस क्वेश्चन का आंसर होगा। या फिर ऐसे सेम भी कर सकते थे इस क्वेश्चन में, तो उस तरीके से भी कर सकते थे कि वाटर ऐड कर रहा है तो दोनों का रेशियो क्या कर लेते, सेम कर लेते। तो यहाँ ये 1 और 2 का रेशियो है, इस वाटर को 2 बनाना पड़ता, मतलब इस रेशियो में हमें 2 से मल्टीप्लाई करना पड़ता। जैसा कि हम ऐसे कर लेते, कुछ सेकंड में बस हो जाएगा। जैसे कि अगर टू इज टू वन का रेशियो है स्टार्टिंग में, बाद में वन इज टू टू है, तो मिल्क और वाटर हमें सेम क्या करना है इस बार, वो अगर वाटर हम चेंज कर रहे तो मिल्क को सेम करना था ना, तो मिल्क यहाँ पे 2 है तो यहाँ पे हम क्या कर लेंगे 2 से मल्टीप्लाई, यहाँ 2 आ जाएगा और यहाँ क्या आ जाएगा 4। तो अब हम ये कहते हैं इनिशियल में टोटल क्वांटिटी कितना दिया हुआ है 3, तो यहाँ से वैल्यू फाइंड करते 3 का वैल्यू 60, 3 का वैल्यू कितना आ रहा है 60। अब हम देख रहे हैं कि वाटर भी कितना ऐड कर रहा है, 3 ही कर रहा है, तो यही 3 का वैल्यू 60 लीटर हमारा क्या हो जाता, आंसर हो जाता है। तो आप किसी भी तरीके से इसमें हमें क्या है कि कुछ भी करना नहीं पड़ रहा है, इसमें हम रेशियो को इक्वल करेंगे तब हमारा क्या होगा, क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा। आप किसी भी तरीके से क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। मैथ का क्वेश्चन ऐसा है ना, किसी एक तरीके से आप नहीं सॉल्व कर सकते। अब देखो बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टीचर्स पढ़ाते हैं, सभी का कॉन्सेप्ट अलग अलग तरीके से होता है, डिपेंड ये करता है कि कौन कैसे समझाते हैं। ठीक है, तरीके बहुत सारे होते हैं मैथ्स के क्वेश्चन को बनाने का। मैथ का क्वेश्चन बनाना मतलब जिंदगी के प्रॉब्लम को सॉल्व करना। A container contains 20 liter mixture in which there is twenty, there is 10% sulfuric acid. 20 litre का मिक्सचर है जिसमें 10% क्या है, सल्फ्यूरिक एसिड है, मतलब एसिड है। कह रहा find the quantity of sulphuric acid to be added in it to make the solution to contains 25% sulphuric acid. कह रहा है इसमें हम क्या करें, कितना परसेंट सल्फ्यूरिक एसिड मिला दे जिससे क्या हो जाए, हमारा क्वांटिटी जो है वो 25% हो जाए। पहले 10% था, बाद में कितना हो जाएगा 25%। तो आप एक चीजें कह सकते हैं। अब देखो एसिड हम मान लेते हैं सल्फ्यूरिक एसिड, चलो वाटर के साथ इसका मान लेते रेशियो है। अब इसमें एसिड जो है स्टार्टिंग में कितना था, तो स्टार्टिंग में ये 10% है, तो आप कह सकते हैं ये 90% रहा होगा। रेशियो क्या आता वन इज टू नाइन का, तो वन इज टू नाइन का मतलब हम कह सकते थे रेशियो 10 का वैल्यू इनिशियल क्वांटिटी दिया हुआ है कितना 20 लीटर, तो हम कह सकते हैं रेशियो 1 का जो वैल्यू होगा, रेशियो 1 का वैल्यू कितना आ जाएगा 2 लीटर आ जाएगा। रेशियो 1 का वैल्यू अगर 2 लीटर है, इसका मतलब एसिड इसमें 2 लीटर था और वाटर इसमें कितना था 18 लीटर। बट इस क्वेश्चन में अब क्या कहता है कि 25% सल्फ्यूरिक एसिड होना चाहिए। 25% सल्फ्यूरिक एसिड होने का मतलब क्या है, आप 25% का अगर फ्रैक्शन वैल्यू लिखते तो ये आता वन बाई फोर। यहीं से आप रेशियो फाइंड कर सकते हैं।
इसका मतलब क्या होगा कि सल्फ्यूरिक एसिड 1 होना चाहिए तो वाटर कितना होना चाहिए, 3। तो हम एक चीज ये देख रहे हैं कि अगर इसमें हम ऐड क्या करेंगे, सल्फ्यूरिक एसिड, मतलब वाटर कितना रहेगा उतना ही रहेगा। तो हम ये कह सकते हैं कि अगर 3 का वैल्यू 18 है, अगर 3 का वैल्यू 18 है तो ये 1 का वैल्यू जो है वो कितना होगा, 6 लीटर होगा। तो आप देख रहे हैं कि हमारा सल्फ्यूरिक एसिड जो ऐड हुआ है वो कितना ऐड हुआ है, 4 लीटर। तो 4 लीटर ही हमारा क्या होगा, क्वेश्चन का आंसर होगा। देखो हम क्या कहते हैं कि एक को चेंज करेगा तो दूसरा क्या होगा, सेम रहेगा। मतलब वाटर स्टार्टिंग में 18 लीटर था तो बाद में भी ये कितना रहेगा, 18 ही रहेगा। लेकिन अगर बाद का रेशियो से हम कंपेयर करते हैं, 3 का वैल्यू 18 तो 1 का वैल्यू कितना आता है, 6। लेकिन पहले एसिड 2 लीटर था, अब 6 लीटर है, दैट मीन्स ऐड कितना किया गया है, 4 लीटर किया गया है। तो 4 लीटर ही हमारा क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर होगा। आप सेम करके भी बना सकते थे जो मैंने कॉन्सेप्ट बताया। फिर हम देखते हैं फोर्थ क्वेश्चन कि हमारा फोर्थ क्वेश्चन क्या है। और जैसा कि आप देख रहे हो सभी के सभी ये प्रीवियस क्वेश्चन है। कहता है 25 litre of a mixture contain 30% of a spirit and rest water. अब इसमें दिया हुआ है कि 25% लीटर हमारे पास जो है वो मिक्सचर है, जिसमें 30% जो है वो क्या दिया हुआ है, स्प्रिट दिया हुआ है, और बाकी जो है वो क्या है, पानी है। कह रहा है अगर हम क्या करें, इसमें 5 लीटर ऑफ वाटर भी मिक्स्ड इन इट, अगर 5 लीटर पानी मिला दे तो the percentage of spirit in the new mixture. अब सीधा हम देख रहे हैं कि 25 लीटर हमारे पास कोई सॉल्यूशन है और इसका 30% जो है वो स्प्रिट है। तो 30% का मतलब 75/10 कितना आ जाता है, 7.5 लीटर ही हमारे पास क्या है, स्प्रिट है। अब इसमें कहता है कि हम क्या करेंगे, 5 लीटर वाटर ऐड कर देंगे तो हमारा स्प्रिट का जो परसेंटेज होगा वो क्या होगा। तो अब एक चीज देखो, हमारे पास मिक्सचर 25 लीटर था, लेकिन हम इसमें जैसे ही अगर 5 लीटर वाटर ऐड करेंगे तो हमारा मिक्सचर जो है वो कितने लीटर का हो जाएगा, 30 लीटर का। लेकिन स्प्रिट कितना रहेगा, 7.5 पहले था, 7.5 ही बाद में रहेगा क्योंकि उसको चेंज नहीं किया गया। तो हम कह सकते हैं कि 7.5 जो है वो 30 लीटर का कितना परसेंट है, तो इसे चेंज कर लेंगे। चलो पॉइंट हटा लेते हैं, ये कैंसिल, 3 से 75 कितने टाइम में कैंसिल हो जाएगा, 25 टाइम में। दैट मीन्स हम कह सकते हैं कि हमारा जो परसेंटेज है स्प्रिट का वो कितना हो गया, 25 हो गया। पहले कितना था, 30 था, बट अब 25 हो गया और 25 इस क्वेश्चन का आंसर होगा। अच्छा, दो टाइप का है, एक जो है हमारे पास दिया हुआ है ए, जिसमें दिया हुआ है दोनों का रेशियो 5:2, और दूसरा जो है वो बी है, इसमें दिया हुआ है एक्स और वाई का रेशियो क्या है, 3 और 4 है।
अब कह रहा है कि हमारे पास जो है सी इज प्रिपेयर, तीसरा बनाया जाता है by mixing A and B, A और बी को मिला के, और ए और बी को किस रेशियो में मिक्स करता है, फोर और फाइव के रेशियो में। तो हमसे पूछ रहा है the percentage of X in alloy C, C का जो एक्स का जो है वो परसेंटेज पूछ रहा है किसमें, जो हम तीसरा मिक्सचर बनाएंगे उसमें। तो इसमें हम सिर्फ एक चीज देखते हैं कि हमारे पास पहले दो टाइप का था, एक ए है जिसमें एक्स और वाई का जो रेशियो गिवन है वो क्या दिया हुआ है, फाइव इज टू टू का, ठीक है, ये ए में गिवन है। अब हमारे पास बी जो है, बी का भी है कि बी में जो है वो किस रेशियो में गिवन है, थ्री इज टू फोर में। अब ए और बी को मिलाया गया है, ए और बी को क्या किया गया है, मिलाया गया है। अब जो है ए और बी को किस रेशियो में मिलाया गया, फोर इज टू फाइव रेशियो में। इसका मतलब क्या होता है, आप चीजें समझें कि एक हमारे पास मिक्सचर था, दूसरा है, अब इन दोनों को भी किसी रेशियो में मिलाया गया। इसका मतलब है ये समझ लेते हैं, अब इन दोनों को फोर और फाइव में मिलाया गया, इसका मतलब हम कह सकते हैं अगर हम क्वांटिटी की बात करें तो इसका जब फोर के जी लिया गया होगा तो इसका कितना लिया गया होगा, फाइव के जी। यही कहने का मतलब है। कहने का मतलब है कि इन दोनों को जब मिलाते हैं तो क्वांटिटी से हम कंपेयर करते हैं कि इसका फोर के जी होगा तो ये फाइव के जी होगा। तो देखो इसका प्रोसेस क्या है। सबसे पहले हम करेंगे क्या ऐसे क्वेश्चन में, हम इक्वल, इक्वल करेंगे पहले क्वांटिटी को। जैसे हम ये देख रहे हैं फाइव टू कितना सेवन, और यहाँ भी कितना है थ्री और फोर सेवन, तो ये तो ऑलरेडी इक्वल आ गया। अगर इक्वल नहीं आता तो हम क्या कर हम क्या करते, पहले इक्वल करते। अब हम क्या करेंगे कि पहले वाले का रेशियो ये मिलाया गया है किस रेशियो में, फोर इज टू फाइव के रेशियो में, फोर इज टू फाइव के रेशियो में मिलाया गया है। तो हम क्या कह सकते हैं कि पहले वाले का फोर के जी क्वांटिटी है तो दूसरे वाले का फाइव के जी है। तो यहाँ से करेंगे क्या ना कि हम एक नया रेशियो फाइंड कर लेंगे। पहले रेशियो में फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ा, मतलब ये कितना आ जाएगा फाइव इंटू फोर ट्वेंटी, ये कितना आ जाएगा फोर इंटू टू एट, और ये कितना आ जाएगा फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन, और ये क्या हो जाएगा फाइव इंटू फोर ट्वेंटी। अब जब हम दोनों को मिलाएंगे तो अगर ए और बी वाला जो है, जो एक्स वाला पार्ट है वो एक्स में ऐड हो जाएगा, तो ट्वेंटी और फिफ्टीन ये कितना आ जाएगा थर्टी फाइव, और उसके बाद यहाँ रेशियो लगा लेते हैं ट्वेंटी और एट ये कितना आ गया ट्वेंटी एट। तो अगर हम रेशियो देख ले तो अब इन दोनों का रेशियो जो है वो क्या आ गया फाइव इज टू फोर का। बट हमसे पूछा क्या था, हमसे पूछा है, इसका मतलब हमारे पास जो C बना है इसमें x और y का रेशियो फाइव इज टू फोर का है, बट हमसे पूछा क्या है, C में x का परसेंटेज पूछा है, तो x का वैल्यू कितना है फाइव, तो इसे परसेंटेज में चेंज कर लेते हैं। फाइव कितना में से होगा फाइव और फोर नाइन, इंटू क्या कर लेंगे हंड्रेड, तो फाइव हंड्रेड बाई नाइन या फाइव बाई नाइन का जो वैल्यू है वो क्या आ जाएगा फिफ्टी फाइव फाइव बाय नाइन परसेंट। और यही हमारा क्या होगा, इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन डी। ठीक है, कई बार होता है कि सिर्फ पूछ लेता है कि मिलाने के बाद हमारा रेशियो क्या होगा, और यहाँ पे हमें परसेंटेज भी पूछ लिया गया। अगर y का परसेंटेज पूछता तब क्या करते, फोर बाई नाइन करते, तब forty four four by nine percent आ जाता। इस तरीके से ऐसे क्वेश्चन को बनाएंगे। और मैंने इसमें एक बात और बताई कि हम क्या करते, पहले रेशियो को सेम करते, जैसा कि इसमें सेम आ गया। ऐसा हो सकता है कि हमेशा ये सेम नहीं आए, और जब नहीं आएगा तो क्या करेंगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। नेक्स्ट क्वेश्चन वैसा ही है हमारा। क्वेश्चन नंबर सिक्स कहता है, क्वेश्चन नंबर सिक्स में the ratio of copper to zinc in alloy A and B are three four and five nine. यहाँ भी दिया हुआ है दो टाइप के हमारे पास मिक्सचर है, जिसमें कॉपर और जिंक का जो रेशियो है वो थ्री फोर और फाइव नाइन है। अब कहता है ए और बी दोनों को जो है वो मिला दिया गया है टू और थ्री के रेशियो में, melted to form a new alloy C. What is the ratio of copper to zinc in C? C में सिर्फ रेशियो पूछा गया है कॉपर और जिंक का। तो हम देख रहे हैं कि कॉपर और जिंक का हमारे पास रेशियो है। अगर हम ए की बात करें तो पहले वाले में जो रेशियो दिया हुआ है वो क्या है, थ्री और फोर का। और अगर हम दूसरा का बात करें तो दूसरे में हमारे पास क्या रेशियो गिवन है, फाइव इज टू नाइन। तो मैंने अभी जस्ट बताया कि सबसे पहले हम करते क्या है, रेशियो सेम कर लेते हैं। रेशियो सेम करने का मतलब फोर और थ्री सेवन और नाइन और फाइव कितना हो गया, फोर्टीन। तो अब आप देख रहे हैं कि इसका क्वांटिटी सेवन आ रहा है, इसका क्वांटिटी फोर्टीन आ रहा है। तो सेम कैसे कर लेंगे, यहाँ क्या कर लेते हैं, टू से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। अब ये भी फोर्टीन और ये भी फोर्टीन। अब कह रहा है कि जो इन दोनों को मिला के बनाएगा उसे दो और तीन के रेशियो में बनाएगा। तो इसका मतलब इसे टू से मल्टीप्लाई कर लेंगे और इसे थ्री से कर लेंगे। तो फाइनली हम एक चीज़ देख रहे हैं कि हमें पहले वाले रेशियो में टू इंटू टू फोर से मल्टीप्लाई करना पड़ा, तो फोर इंटू थ्री कितना हो जाएगा ट्वेल्व, और फोर इंटू फोर कितना हो जाएगा सिक्सटीन। दूसरे वाले में हम देख रहे हैं ओनली थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ रहा है, तो फाइव इंटू थ्री कितना हो जाएगा फिफ्टीन, और नाइन इंटू थ्री कितना हो जाएगा ट्वेंटी सेवन। तो अगर हम ऐड कर लें तो ऐड कर लेंगे तो ये क्या हो जाएगा फिफ्टीन और ट्वेल्व ट्वेंटी सेवन, और ट्वेंटी सेवन और सिक्सटीन कितना आ जाएगा फोर्टी थ्री। दैट मीन्स हम कह सकते हैं जो हमारे पास तीसरा मिक्सचर है उसमें क्या होगा, हमारा जो रेशियो होगा कॉपर और जिंक का वो क्या होगा ट्वेंटी सेवन और फोर्टी थ्री का रेशियो होगा, और यही इस क्वेश्चन का आंसर है। तो इसी तरीके से हम क्या करेंगे, सेम करेंगे। ऐसा कर सकते हैं जैसे यहाँ पर ऐसा हो सकता है यहाँ फोर और फाइव रहता तब क्या कर लेते हैं, एक्सचेंज कर लेते हैं, इसमें फाइव से मल्टीप्लाई कर देते और इसमें क्या कर देते फोर से। उसके बाद क्या करते हैं, मल्टीप्लाई करने के बाद आपको मल्टीप्लाई किससे करना है, जो आपने एक्स्ट्रा नंबर लिया। फोर और थ्री सेवन पहले से, नाइन और फाइव फोर्टीन पहले से, इसमें ओनली थ्री से हुआ क्योंकि इसका रेशियो क्या था थ्री, इसमें क्या हुआ टू से हुआ, बट इक्वल करने के लिए टू मैंने पहले ही मल्टीप्लाई किया था। ठीक है, पहले इक्वल करना है, उसके बाद क्या करना है, जिस रेशियो में मिक्स करना है उसके नंबर से मल्टीप्लाई करेंगे। फिर हम देखते हैं दिया हुआ क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है a drink of chocolate and milk contains 8% pure chocolate. इसमें चॉकलेट जो है वो 8% प्योर चॉकलेट है। If 10 litre of pure milk are added to 50 litre of this drink, इसका मतलब है कि हमारे पास स्टार्टिंग में जो ड्रिंक था वो कितना था, 50 लीटर था। 50 लीटर ड्रिंक था जिसमें 8% प्योर क्या था, चॉकलेट था। लेकिन कहता है अगर हम इसमें 10 लीटर और क्या करें, मिल्क मिला दें तो होगा क्या, हमसे पूछ रहा है the percentage of chocolate in the new drink. मतलब कह रहा है कि हमारे पास एक ड्रिंक है स्टार्टिंग में कितने लीटर का, 50 लीटर का, जिसमें चॉकलेट जो है वो कितना है, 8% है। लेकिन इसमें हम करेंगे क्या, इसमें कह रहा है कि अगर हम 10 लीटर क्या कर लें, वाटर, 10 लीटर क्या कर लें, मिल्क मिक्स कर लें। 10 लीटर अगर इसमें हम मिल्क मिक्स कर लें तो हमारा चॉकलेट का रेशियो क्या हो जाएगा। तो हम सिर्फ इतना कहते हैं कि अगर 50 का 8% था, परसेंट हटा लेते हैं, तो 50 का 8% का मतलब है कि हमारे पास चॉकलेट कितना आ जाता, चॉकलेट कितना आता, तो आप देख रहे हैं 50 से ये 2 टाइम में कैंसिल और 2 से ये 4 टाइम में, मतलब चॉकलेट जो है वो कितना आ जाता, 4 लीटर आ जाता। लेकिन अगर इस मिक्सचर में 10 लीटर मिल्क ऐड कर दिया गया है, मतलब हमारे पास मिक्सचर जो है वो कितना आ गया है, 60 लीटर आ गया है। अब 60 लीटर मिक्सचर है लेकिन चॉकलेट तो 4 लीटर ही रहेगा, तो इसे परसेंटेज में कन्वर्ट कर लेते हैं। 4 बाई सिक्सटी इंटू क्या हो जाएगा, 100 0 0, ये 2 और ये 3, तो 20 बाई 3 का मतलब क्या हो जाएगा, six two by three percent, और six two by three percent ही हमारा क्या होगा, क्वेश्चन का आंसर होगा, ऑप्शन सी। ठीक है, तो इस तरीके से मिक्सचर के क्वेश्चंस को बनाएंगे। आज मैंने कोई भी एलिगेशन का क्वेश्चन नहीं लिया, नेक्स्ट क्लास में हमारा बहुत सारा क्वेश्चन जो होगा वो एलिगेशन के बेस पे होगा और हम समझेंगे एक बहुत ही बेहतर तरीके से एलिगेशन का कॉन्सेप्ट कि किस टाइप से एलिगेशन को, एलिगेशंस के क्वेश्चंस को बनाया जाता है, क्योंकि एलिगेशन के जो क्वेश्चंस होंगे वो बहुत सारे टॉपिक में मिलेगा। एलिगेशन अपने आप में एक कॉन्सेप्ट है जो आप प्रॉफिट एंड लॉस में, एसआई में, कुछ रेशियोज के क्वेश्चन में, इनफैक्ट आप टाइम एंड वर्क में भी यूज कर सकते हैं। मैं दिखाऊंगा बहुत सारे प्रीवियस सवाल के साथ एलिगेशन के क्वेश्चंस को लेकर आऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तो गाइस आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट क्लास में। तो सभी लोग इस वीडियो को लाइक करें और अच्छे से वॉच करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.